हेलो दोस्तों कैसो आप सब लोग आज की इस वीडियो में बात करेंगे कुछ और टो फाइब अपकमिंग बारे में जो आपको अंडर टू लाइब प्राइस रेंज की कैटेगरी में इंडिन मार्केट में जल्दी देखने को मिलेंगी दोस्तों 2021 में काफी बाइक लॉंच होने वाली है और कुछ नियू प्रेमिम ब्रांट्स भी आपको इंडिन मार्केट में देखने को मिलेंगे तो चलिए जानते इस वीडियो में ये बाइक कब और किस प्राइस रेंज में आपको मार्केट में देखने को मिल जाएगी तो आप वीडियो का एंड देख जरूर देखे और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले नमबर वन टीवियस जेपलीन दोस्तों टीवियस की तरफ से पहली बार को एक क्रूजर बाइक आने वाली जो और टेवाक स्पो में लाजट टेर रिबील हुई थी क्योंकि इसका डिजैन काफी कुल और ट्रेक्टन गा ये बाइक एक प्रीमिम्म काटेगरी की बाइक लगते है जो आपको 1.80 लैक के असपास जल्दी रोड पर देखने को मिलेगी ये बाइक 220cc की है लेकिन कोई भी एक क्रूजर बाइक 220cc काटेगरी में नहीं लेना चाहेगा TVS प्लान कर रही है इसको एक Heavy 300 to 350cc इंजिन के साथ इंडिया में लॉंच करने के बारे में ये बाइक जून से जुलाइक में आपको इंडियन मार्केट में देखने को मिल सकती है थाइलेंड और इंडोनेशन मार्केट में इस बाइक ने R15 और CBA जैसी बाइकों काफी तफ कॉंपेटिशन दिया है अपने पावर और लुक्स की वज़े से इसलिए GPX ब्रांड पूरी तैयारी में इस बाइक को इंडियन मार्केट में लॉंच करने के बारे में यह बाइक 198cc लिक्विट कूल सिंगल सिलेंडर SOSC इंजन के साथ आती है जो 16-19 होर्सपावर और 17.2 न्यूटन मीटर एक 6500 आर्पेम का टोर्क प्रोडूस करता है आपको इसमें डूल चैनल ABS और 6-feet gearbox देखने को मिलते है इसका फ्रंट टैर 100 x 80 mm और रिर टैर 140 x 70 mm वी रबर सूपर जीटी रेडियल टैर मिलता है आपको इसमें अपसेट डाउन फोक्स और YSS 7-step adjustable monoshock suspension मिलता है इस बाइक की ग्राउंड क्लिरेंस 159 mm है और seat height 815 mm है जो थोड़ी दिक्कत दे सकती है लो रैडर्स को इस बाइक की top speed 150 km परातकी रहने वाली और आपको इसमें एक sporty exhaust note, unique design और एक eye catching black, red और gray color देखने को मिलेगा क्योंकि ये बाइक 200cc category में आती है इसलिए इसका price Indian market में 1.70 से 1.80 lakh होने बाला है ये बाइक आपको अगस्त के आसपास Indian market में देखने को मिल सकती है और आपको इस बाइक का weight जरूर करना चाहिए अगर आप एक fared bike लेने के बारे में सोच रहे है जैसा कि आप सब जानते है यामा की R15 का price हर 3-4 महीन में बढ़ जाता है जिसकी वज़ा से R15 की sales में काफी फरक पढ़ रहा है और लोग switch करने लगे हैं दूसरी bikeों पर इसलिए यामा अपनी R125 के साथ आने का plan कर रही है जिन लोगों को R15 सिरफ looks के लिए पसंद है वो लोग जरूर switch करेंगे R125 पर इसके low price होने की वज़ा से जिनको R15 लेने तो उनको कोन ही रोख सकता है बाकि ये bike total same होने वाली है यामा R15 V3 से इसमें आपको 125 cc liquid cool single cylinder engine देखने को मिलेगा जो 15 hp at 9000 rpm की power और 11.5 newton meter at 8000 rpm का torque produce करेगा क्योंकि ये bike 125cc category में आगी तो आपको ये इंडिया में single channel ABS के साथ देखने को मिलेगी और इस bike की expected price 1.20 lakh के असपास होने पाली है और आपको ये bike जून से जुलाई के बीच इंडियन मार्केट में देखने को मिल सकती है अगर आप भी एक दिवाने R15 के और परशान इसके ब काटेगरी में आने वाली जिसमें same R15 V3 का 155 CC liquid cold single cylinder engine यूस किया गया है जो 19 HP के बाहर प्रोड्यूस करेगा आपको इसमें 6-speed gearbox Yamaha से slipper clutch के साथ देखने को मिलेंगे ये bike 2 channel ABS के साथ आपको इंडियन मार्केट में देखने को मिल सकती है आपको इसमें all digital console LED headlight और tail light मिलती है इसमें आपको USG 4 को rear monoshock suspension और 10 liter का fuel tank मिलेका इस bike की expected price 2.50 lakh के आसपास होने वाली और expected launch date अगस्त की होने वाली है नमबर 5 Yamaha MT 125 Yamaha अपनी MT series 2020 में इंडिया में launch नहीं कर पाया था इसलिए 2021 के end तक Yamaha अपनी MT series की कुछ भाई के जैसे MT 125, MT 00, MT 00, MT 007 launch करी देगा इस सारी भाई COVID की वज़ा से pending थी तो आपको Yamaha MT 125 में same 125 CC liquid hold single cylinder R125 वाला engine देखने को मिलेगा जो 15 HP के power produce करेगा ये बाइक same MT 15 के looks के साथ इंडिया में launch होगी expected price 1.20 lakh के आसपास जो काफी अच्छा competition देगी KTM Duke 125 को MT 125 आपको अगस्त के आसपास देखने को मिल जाएगी बागी आप comment box में comment करके जरूर बता है आप किस बाइक का वेट करेंगे और अगर आपने वीडियो को like नहीं करा है तो वीडियो को like जरूर कर देना और चैनल को subscribe भी जरूर कर देना